बच्चों, आज हम लोग शुरू करते हैं इस वीडियो में पिछले पाठ को, जिसका नाम था सप्तमः पाठ भारत जनता अहम, मैं भारत की जनता हूँ। और इसके बारे में हम लोगों ने पढ़ा था कि यहाँ का यहाँ का नृत्य, कला, संगीत, ज्ञान, विज्ञान, ये सारी चीज़ें जो है उनसे हमारा देश भरा हुआ है। यहाँ की जनता जो है इन सबसे, इन सब के द्वारा जो है वो बहुत ही शालीन है और ज्ञानी है, उसके अंदर कला है और ये हम यहाँ की जनता की पहचान है। तो इसमें हम लोगों ने अलग-अलग श्लोक में अलग-अलग इसके महत्व को देखा था और आज हम लोग इसका अभ्यास में दिए गए प्रश्नों को समझेंगे और उसका उत्तर, उत्तर जो है वो जानेंगे। तो इसमें हम लोगों ने बहुत ही सरल भाषा में ये पाठ जो है वो लिखा गया है। तो इसमें हम लोग पहले प्रश्न से लेके अंतिम प्रश्न तक उसको अच्छे से समझकर उसका उत्तर लिखेंगे। तो सभी बच्चे अपनी रुचिरा संस्कृत की पुस्तक और तृतीय भाग और उसको निकाल लेंगे, सप्तमः पाठ भारत जनता अहम। तो शुरू करते हैं बच्चों, आज हम लोग इसका प्रश्न अभ्यास और इसको हम लोग पूरा करेंगे, जिसमें कि पेज नंबर 46 पे दिया हुआ है। और इसमें जो है डॉक्टर रमाकांत शुक्ल ने बहुत ही सरल शब्दों में यहाँ की मैं भारत की जनता हूँ के माध्यम से यहाँ की पहचान बताने की कोशिश की है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर पहला प्रश्न देखेंगे, जिसमें लिखा हुआ है पाठे दत्तानाम, पाठ में दिए हुए पद्यानाम, पद्यों का यानी कि श्लोकों का सस्वर वाचनम कुरुत, सस्वर वाचन करना है। तो इसको सभी बच्चे अपने अपने तरीके से, अपने अपने शैली से जो है उसे पढ़ने का प्रयास कर सकते हैं और सभी बच्चों का अलग-अलग तरीका हो सकता है पढ़ने का। तो इसमें जैसे कि पहला श्लोक एक उदाहरण के तौर पे हम बता रहे हैं, जैसे कि अभिमान धना विनयोपेता शालीना जनता भारत जनता अहम कुलिशादपि कठिनाम कुसुमादपि सुकुमारा भारत जनता अहम। तो इस तरह से इन श्लोकों को पढ़ने का अभ्यास किया जा सकता है। और प्रश्न दो में लिखा है कि प्रश्नानाम उत्तराणि, यहाँ पे कई प्रश्न हैं इसीलिए बहुवचन का प्रयोग किया गया है। प्रश्नानाम षष्ठी विभक्ति का बहुवचन है ये। प्रश्नों का, उत्तराणि, उत्तर, एक पदेन लिखत। एक पद में अर्थात जब आ, मूल शब्द में विभक्ति लग जाती है, प्रत्यय लग जाता है तो वो पद कहलाता है। इसीलिए सभी बच्चे देखते होंगे कि जब भी प्रश्न में कहीं भी बहुत कम जगह पे शब्द का प्रयोग होता है, अधिकतर जो है वो पद लिखा होता है। तो पद इसलिए लिखा होता है क्योंकि उसमें विभक्ति लगी होती है और विभक्ति लगे शब्दों का ही प्रयोग जो है संस्कृत भाषा में होता है। तो इसीलिए यहाँ पर एक पदेन यानी कि एक पद में लिखत मतलब लिखो। इसमें बिल्कुल साफ साफ लिखा हुआ है कि नीचे दिए गए प्रश्नों का प्रश्न प्रश्नों का उत्तर एक पदेन जो है लिखत यानी लिखना है। इतना होने के बाद भी बहुत सारे बच्चे एक पदेन का उत्तर पूरे वाक्य में लिख देते हैं, जबकि उसमें जो प्रश्नवाचक शब्द होता है उसी का उत्तर हमें ढूंढना होता है। जैसे कि अहम वसुंधराम किम मन्ये। अहम मतलब मैं, ये उत्तम पुरुष एक वचन का है। अहम यानी मैं, वसुंधराम वसुंधरा को, किम मन्ये क्या मानता हूँ। तो मैं अब इस पूरी धरती को क्या मानती हूँ, ये भारत की जनता है और वो कहती है कि मैं इस पूरी धरती को, यहाँ पे इस श्लोक में आया हुआ है, दूसरे श्लोक में लिखा है निवसामि समस्ते संसारे मन्ये च कुटुंबम वसुंधराम। मन्ये मतलब मानती हूँ, कुटुंबम परिवार, तो इसका आंसर यहाँ पर हो जाएगा कुटुंबम। तो इसे जो है पहले का दूसरे का उत्तर हो गया ये। पहला तो केवल पढ़ना था और उत्तर यहाँ पे दो का क हो जाएगा और एक पदेन उत्तरत है इसलिए यहाँ पे कुटुंबम, कुटुंबम ये इसका एक पद में उत्तर हो गया कुटुंबम। और अब हम लोग दूसरा प्रश्न समझेंगे। मम सहजा प्रकृति का अस्ति, हमारा सहज स्वभाव क्या है, हम क्या चाहते हैं, कैसे रहना चाहते हैं। तो हम सबके साथ मिलजुल कर रहना चाहते हैं। तो मैत्री जो है, मित्रता हमारी सहज प्रकृति है, हमारा सहज स्वभाव है। तो यहाँ पर मम सहजा प्रकृति का अस्ति, का मतलब क्या है, तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे मैत्री। तो मैत्री यानी कि मित्रता, तो ख का उत्तर हो जाएगा मैत्री। और इसी तरह से हम लोग अब ग का देखेंगे, दूसरे प्रश्न का ग, कि अहम कस्मात् कठिना भारत जनता अस्मि, मैं किससे कठिना यानी कठोर हूँ, मैं किससे कठोर भारत की जनता हूँ। तो यहाँ पे वज्र से भी कठोर कहा गया है, जिसके लिए कुलिशात शब्द का प्रयोग हुआ है। कुलिशात यानी कि वज्र से, तो कुलिशात का अर्थ है वज्र से भी कठोर। भारत की मैं जनता हूँ। और इसके आगे जो अर्थ था वो था कि फूल से कोमल हूँ, लेकिन यहाँ पूछा गया है कठिना यानी कि कठोर, तो यहाँ पे कुलिशात यानी कि वज्र से। और अब हम लोग देखेंगे घ वाला चारी प्रश्न है इसमें। तो चौथा प्रश्न देखेंगे कि अहम मित्र से चक्षुषाम, मैं मित्र की, चक्षुषाम मतलब दृष्टि से, नज़र से, किम पश्यन्ति, क्या देखना चाहती हूँ। भारत जनता अस्मि, भारत जनता मैं हूँ, मैं अपने जो है मित्र की दृष्टि से क्या देखना चाहती हूँ, किसको देखना चाहती हूँ। तो यहाँ संसारम, संसार को, इस संसार को मित्रता की दृष्टि से देखना चाहती हूँ। तो संसारम शब्द यहाँ पर आ गया। और अब हम लोग यहाँ पर करेंगे तीसरा प्रश्न, जिसमें लिखा है कि प्रश्नानाम उत्तराणि, प्रश्नों का उत्तर। प्रश्नानाम में षष्ठी विभक्ति है, उत्तराणि यानी उत्तर, पूर्ण वाक्येन लिखत। पूर्ण का मतलब होता है पूरे, वाक्येन मतलब वाक्य में, लिखत मतलब लिखो। तो पूरे वाक्य में इसका उत्तर देना है कि भारत जनता अहम कैः परिपूता अस्ति, भारत की जनता किस चीज़ से जो है वो पवित्र है, परिपूता अस्ति, कैसे पवित्र है। तो यहाँ पर ये वाक्य आया था कि अध्यात्म, ये तीसरे वाक्य, तीसरे श्लोक का जो है दूसरी लाइन है, अध्यात्म सुधा तटनी स्नानैः परिपूता। तो यही जो है यहाँ पर उत्तर में आएगा कि भारत जनता अहम अध्यात्म सुधा तटनी स्नानैः परिपूता अस्ति। तो प्रश्न से इसकी शुरुआत करेंगे हम लोग। तो प्रश्न के अनुसार हम लोग इसका उत्तर लिखेंगे और यहाँ पे हम लोग तीसरा प्रश्न करेंगे। तो प्रश्न, प्रश्न तीन का ये क है। तो यहाँ पे प्रश्न की शुरुआत है कि भारत जनता अहम अध्यात्म सुधा अध्यात्म सुधा तटिनी, अध्यात्म सुधा तटिनी स्नानैः, ऐसे अमृत रूपी नदी में स्नान करके भारत परिपूता भारत जनता अहम, भारत जनता अहम परिपूताः, परिपूता अस्ति। संस्कृत में शब्दों को कहीं भी लिख दिया जाए, चाहे हम ये शब्द यहाँ से शुरू करें, चाहे यहाँ से शुरू करें, ये शब्द कहीं भी रहेगा, इसका अर्थ वही रहता है। संस्कृत में शब्दों का स्थान बदल देने से अर्थ का परिवर्तन नहीं होता है, इसलिए ये वाक्य अशुद्ध नहीं होता है अगर हम शब्द को पहले या बाद में लिखते हैं। जैसे कि हिंदी में अगर हम पहले लिख दें तो अर्थ जो है स्पष्ट नहीं होता है, लेकिन संस्कृत में अर्थ वही होता है जो इस शब्द का अर्थ है, क्योंकि इसमें अलग से कोई भी विभक्ति चिन्ह का प्रयोग नहीं किया जाता है। तो अब हम लोग दूसरा प्रश्न देखेंगे कि समम जगत कथम मुग्धम अस्ति। पूरा संसार, जगत कहते हैं संसार को, पूरा संसार कथम मतलब कैसे, जो है वो मुग्धम अस्ति, मुग्ध है। तो यहाँ के गीतैः नृत्यैः और इसी तरह से यहाँ इस श्लोक में लिखा हुआ है, चौथे श्लोक में ये पूरा यहाँ पे लिखा है गीतैः मुग्धम, नृत्यैः मुग्धम, काव्यैः मुग्धम। तो ये तीन चीज़ें यहाँ पर लिखना है। तो समम जगत, यहाँ पे तीसरे का ख, समम जगत गीतैः नृत्यैः नृत्यैः काव्यैः च। तो यहाँ पे अब इसके बाद हम लोग प्रश्न से जो वाक्य लेंगे वो ये होगा कि समम जगत कथम मुग्धम अस्ति। कथम शब्द हटा के तो समम जगत के बाद हम लोग लिखे गीतैः नृत्यैः काव्यैः च। यहाँ पे विसर्ग को अगर हम च के साथ जोड़ेंगे तो काव्यैश्च हो जाएगा। और मुग्धम अस्ति हम लोग यहाँ पे प्रश्न से ले लेंगे मुग्धम अस्ति। अगर इसको हम अलग अलग करते हैं तो मुग्धम हो जाएगा और दूसरा शब्द बनेगा अस्ति, मुग्ध है। तो ये चीज़ें हैं यहाँ पे, इन सब चीज़ों से मुग्ध है। अहम किम किम चिनोमि, और यहाँ पे अगर हम ये अहम किम किम चिनोमी, मैं क्या क्या चुनना चाहती हूँ, तो यहाँ पे आया है दूसरे श्लोक में, दूसरी लाइन है यहाँ, दूसरी पंक्ति है, प्रेयः श्रेयः च चिनोमि उभयम। तो यहाँ पे क्या चुनना चाहते हैं? अहम श्रेय अहम प्रेयः श्रेयश्च उभयम चिनोमि। अहम अहम प्रेयः श्रेयः च उभयम चिनोमि। उभयम मतलब दोनों को, चिनोमि मतलब चुनना चाहती हूँ। मुझे जो प्रिय भी हो और श्रेय मतलब कल्याणकारी भी हो, और उभयम मतलब इन दोनों को, चिनोमि मतलब चुनना चाहती हूँ। तो प्रेयः श्रेयः च, और यही विसर्ग हटाकर यहाँ पे आधा श लिख देने से ये दोनों शब्द एक में मिल जाता है, तो यहाँ पे श्रेयश्च हो जाएगा। और अब है घ वाला प्रश्न, और उसमें दिया हुआ है अहम कुत्र सदा दृश्य, मैं कहाँ हमेशा दिखाई देती हूँ। तो यहाँ पे पूरे जगत में, ये लास्ट में आया था, यहाँ पे अंतिम जो है यहाँ पे विश्वस्मिन जगति गताम गता गताहम अस्ति और विश्वस्मिन जगति सदा दृश्य, विश्वस्मिन जगति करोमि कर्म कर्मण्या भारत जनता हम। तो यहाँ पर जो है वो विश्वस्मिन जगति, तो इसका उत्तर जो है अहम कुत्र, कुत्र की जगह पर लिखना है विश्वस्मिन जगति और सदा दृश्य। अहम, अहम यानी मैं, विश्वस्मिन, विश्वस्मिन जगति सदा दृश्य। तो प्रश्न से हमें बहुत सारे शब्द मिल जाते हैं इसका उत्तर बनाने के लिए, और उसमें कुत्र का खाली यहाँ पे जोड़ना है, तो यहाँ पूरे जगत में विश्वस्मिन जगति। तो अब पांचवा है कि समम जगत कैह कैह मुग्धम अस्ति। समम जगत, ये संसार, कैह कैह किन किन चीज़ों से मुग्धम अस्ति, मुग्ध है। अब ये ऊपर जो है वो उसी की तरह ये भी पंक्ति है, यहाँ पे बहुवचन का प्रयोग है, वहाँ एक वचन का प्रयोग है, तो इसमें हमें इनमें से किसी एक का यहाँ प्रयोग कर सकते हैं और इसी उत्तर को हम लोग इसमें भी लिखेंगे। तो यहाँ पे किसी एक का, क्योंकि यहाँ पे मुग्धम अस्ति यानी मुग्ध है, तो यही उत्तर जो है ये इसमें भी आएगा। तो सेम उत्तर जो है वो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे।
समम जगत कैः कैः, किससे किससे मुग्धम अस्ति, मुग्ध है। तो यहाँ पे कथम का अर्थ जो है यहाँ पे कैसे, यानी कि यहाँ पे हम लोग इसी को लिखेंगे समम जगत गीतैः, गीतों से, नृत्यों से, नृत्यैः, काव्यैः च मुग्धम अस्ति, मुग्धम अस्ति। और अब हम लोग यहाँ पर आ, करेंगे प्रश्न, इसके आगे का चौथा प्रश्न जिसमें संधि विच्छेदम पूर्यत, संधि विच्छेद यहाँ पर पूरा करना है। शब्दों को अलग किया गया है लेकिन उसमें जो है कहीं कहीं पर स्थान रिक्त है, खाली है और उसे हम लोगों को भरना है। तो शब्द देख के ही हम पहचान सकते हैं कि उसमें जो है वो कौन-कौन से शब्द भरे जाएंगे। तो इसमें हम लोग अब यहाँ पर चौथा प्रश्न करेंगे और चौथे प्रश्न में हम लोग संधि विच्छेदम पूर्यत, संधि विच्छेद पूरा करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग क देखेंगे। क में यहाँ पे पहले से लिखा हुआ है विनयोपेता विनय उपेता, यानी विनम्रता से भरा हुआ। कुसुमादपि, कुसुमात शब्द है और अपि शब्द है। तो यहाँ पे हम लोग ख का, क का तो लिखा हुआ है पहले से, हम लोग यहाँ पे उत्तर चार का ख लिखेंगे क्योंकि क यहाँ पे पुस्तक में पहले से उदाहरण के तौर पे लिखा हुआ है। और कुसुमात अपि, यहाँ पे कुसुमात और अपि यहाँ पे दोनों जगह खाली है, इसलिए हम लोग दोनों जगह यहाँ पे भरेंगे। फूल से भी, यहाँ पे से का प्रयोग होगा, फूल से भी। और ख है चिनोमी उभयम, ये अभी हम लोग प्रश्न के उत्तर में भी लिखे थे, चिनोमी उभयम। ग में हो जाएगा चिनोमी धन उभयम, प्लस के निशान को धन भी कहा जाता है हिंदी में, धन का निशान यानी जोड़ का निशान, तो चिनोमी उभयम हो गया। और अंत में जब हम लोग ये लिखते हैं, इसके आगे कोई भी शब्द नहीं है तो यहाँ म लिख के हलंत लगा देते हैं। तो ये जो है चिनोमी उभयम यानी कि दोनों को ही चुनती हूँ। और अब घ है, ग के बाद घ नृत्यैः मुग्धम, यहाँ पे हो जाएगा घ में नृत्यैः प्लस मुग्धम।
और यही विसर्ग जो है वो यहाँ पे र की मात्रा बन जाती है। और अब अंगा है प्रकृति अस्ति, तो एक जगह यहाँ पे लिखा हुआ है, हम दोनों ही लिख दे रहे हैं, प्रकृति अस्ति, तो ये हो गया। और अब इसके बाद च वाला है लोक क्रीड़ा सकता, तो यहाँ पे आसक्ता शब्द आएगा, च में लोक क्रीड़ा धन आसक्ता, जिसमें कि इस खेलों में जिसका मन लगता है आ सकता। और अब है यहाँ पे पांचवा प्रश्न, जिसमें लिखा है कि विशेषण विशेष्य पदानि मेलयत। विशेषण विशेष्य पदों को मेलयत मतलब मिलाओ। ज़्यादातर बच्चे जो है वो लाइन से उसको मिलाने लगते हैं, तो लाइन से नहीं मिलाना है, क्योंकि लाइन से मिलाने पर उत्तर स्पष्ट नहीं होता है। तो पहले वाले में जो शब्द लिखा है विशेषण पदानी वाला, उस शब्द को वैसे ही लिख लेना है और उसके आगे सही उत्तर उसके सामने लिखना है। तो इसमें हम लोग एक नंबर डाल देते हैं पहले शब्द के लिए। तो यहाँ पे हम लोग इसको, इसके आगे हम लोग पांचवा प्रश्न करने जा रहे हैं, तो उसके लिए हम लोग यहाँ पे नंबर नहीं डला है, लेकिन हम लोग इसमें क ख ग घ अंगा ये नंबर डाल लेंगे, या वन टू थ्री फोर भी नंबर डाल सकते हैं। तो अब हम लोग करने जा रहे हैं उत्तर पाँच। तो उत्तर पाँच में सबसे पहला जो शब्द है उसके आगे जो सही शब्द भरना है, जो सही पद लिखना है, वो हम लोग यहाँ पर चुनेंगे। तो जो पहला है उसमें लिखा हुआ है, हम लोग देखेंगे कि इसमें विशेषण पद क्या है। तो इसमें लिखा है सुकुमारा, यानी कि कोमल। तो कोमल क्या है? फूल से भी कोमल है, वज्र से भी कठोर है, भारत की जनता। तो यहाँ पे सुकुमारा को हम लोग मिलाएंगे भारत जनता से। तो सुकुमारा, सुकुमारा को मिलाएंगे भारत जनता से। भारत की जनता सुकुमार है, कोमल है। दूसरा है सहजा। सहज जो है, अभी हम लोग पढ़े थे, सहज जो है वो यहाँ पे सहज प्रकृति है, स्वभाव है। तो ख में सहज प्रकृति, तो यहाँ पे सहज को हम लोग मिलाएंगे प्रकृति से। तो उसके आगे हम लोग सही उत्तर लिखेंगे। ये पहले में दिया हुआ सारा पद है और यहाँ हम लोग सही उत्तर भरेंगे। विश्वस्मिन, विश्वस्मिन यानी कि पूरे जगत ही मतलब जगत में, तो विश्वस्मिन, विश्वस्मिन जगति, यहाँ पे जगति संसार। और अब है यहाँ पर इस संसार की विशेषता है समम, तो समम को मिलाएंगे जगत से, समम यहाँ पे जगत, तो ये जो है समम जगत से इसका जो है मेल होगा, समम जगत। और समस्ते, और अंग में है समस्ते, समस्ते का मतलब होता है पूरे, तो पूरे क्या है यहाँ पे, अब एक ही उत्तर बचता है संसारे, समस्ते संसारे। विशेषण और विशेष जो पद होते हैं इसमें विशेष्य के अनुसार ही विशेषण का जो है वो विभक्ति वचन होता है, तो इसीलिए यहाँ पे समस्ते संसारे का प्रयोग किया गया है। अब हम लोग छठा प्रश्न देखेंगे और छठे प्रश्न में समानार्थक पदानि, समानार्थकानि पदानि यहाँ पे मेलयत, मिलाओ। समानार्थक का अर्थ होता है जो एक जैसे अर्थ वाला हो, जो समान अर्थ वाला हो, उसे समानार्थक कहते हैं। तो यहाँ पर समानार्थक का हम लोग जो है वो प्रयोग देखेंगे कि बहुत ही आसान है, जिन्होंने ये पाठ पढ़ा है वो बहुत अच्छे से इसको अपने से भी कर सकते हैं और वैसे भी सभी बच्चे अपने से प्रश्न का उत्तर बना सकते हैं, लिख सकते हैं और सही होगा तो उसे गलत नहीं कहा जाएगा। तो यहाँ पे हम लोग समानार्थक शब्द को मिलाएंगे, तो इसके लिए हम लोग थोड़ा यहाँ पे जगह बना लेते हैं और पहले से शुरू करेंगे और उसके आगे कौन सा जो है सही शब्द, सही समानार्थक पद होगा वो हम खोजेंगे, तो सभी इस पे ध्यान देंगे। अब हम लोग करने जा रहे हैं प्रश्न छः का उत्तर। तो यहाँ पे कई हैं, इसमें भी हम लोग ये नंबर डाल देंगे पहले के लिए। तो यहाँ पे सबसे पहले जगती है, तो जगती के लिए नदी, पृथ्वी, संसारे, स्वभाव, वज्रात, नेत्रेण, ये सभी शब्द पद यहाँ पे दिया हुआ है। और जगत मतलब सबको मालूम है कि संसार होता है, तो यहाँ पे जगती को हम लोग मिलाएंगे संसार से, जगती संसारे। और अब है यहाँ पे कुलिशात, दूसरा शब्द क्या दिया है, कुलिशात मतलब कठोर, वज्र, वज्र से, कुलिशात मतलब वज्र से। और यहाँ पे वज्रात, यहाँ पे दिया हुआ है व्रजात लिखा हुआ है, यहाँ पे वज्रात वैसे होना चाहिए, वज्र।
और अब है यहाँ पे प्रकृति। प्रकृति मतलब होता है स्वभाव। तो यहाँ पे हम लोग प्रकृति के साथ लिखेंगे स्वभाव। तो प्रकृति का अर्थ यहाँ पे स्वभाव हो गया। चक्षुषा, चक्षुषा का अर्थ होता है नेत्रेण। चक्षु मतलब आँख होता है, नेत्र मतलब आँख होता है, तो इसे हम लोग नेत्रेण से मिलाएंगे। और अब है तटिनी। तटिनी कहते हैं नदी को, तो यहाँ पे नदी यहाँ पे विशेषण दिया हुआ है, समानार्थक शब्द दिया हुआ है, तो हम लोग तटिनी को मिलाएंगे नदी से। तटिनी यानी नदी। सुधा तटिनी ये शब्द आया था, अमृत रूपी नदी में स्नान करके पवित्र हुई भारत की जनता हूँ। और वसुंधराम, वसुंधरा सभी लोग जानते हैं, पृथ्वीम, यहाँ पे पृथ्वीम को कहते हैं, तो यहाँ पे वसुंधराम, वसुंधराम कहते हैं पृथ्वी को। तो इस तरह से हम लोगों ने देखा पृथ्वीम है यहाँ पे, तो इसको हम लोग पृथ्वीम करेंगे, जो शब्द यहाँ पे लिखा हुआ है वसुंधराम पृथ्वीम, दोनों का जो है वो एक ही विभक्ति होगा। तो वसुंधराम पृथ्वीम। तो ये हम लोगों ने देखा प्रश्न छः को, जिसमें समानार्थक शब्दों को हम लोगों ने जोड़ा, और इससे पहले हम लोगों ने यहाँ पर विशेषण विशेष्य को जोड़ा, और विशेषण विशेष्य में विशेष्य के अनुसार ही विशेषण का विभक्ति वचन होता है। और अब हम लोग यहाँ पे सातवां प्रश्न करेंगे, जो जिसमें पूछा गया है उचित कथनानाम। उचित कथनानाम मतलब उचित कथन के समक्षम सामने, आम और अनुचित कथनानाम समक्षम, और अनुचित कथन यानी कि जो कहा गया है कथन, उसके समक्षम उसके सामने न इति लिखत, न ये लिखना है। आम मतलब हाँ और न मतलब नहीं। तो पहला यहाँ पे वाक्य दिया है कि अहम परिवारस्य चक्षुषा संसारम पश्यामि, मैं परिवार की दृष्टि से, नेत्रों से संसार को देखती हूँ। तो यहाँ पे परिवार नहीं लिखा है, यहाँ पे किसकी दृष्टि से, मैत्री की दृष्टि से। तो यहाँ पे ये कथन गलत है, इसलिए हम लोग क को यहाँ पे न लिखेंगे क के लिए। तो उत्तर सात में यहाँ पे हम लोग ऊपर से लिखते हैं ताकि साफ दिखाई दे।
और यहाँ पे हम लोग प्रश्न सात कर देते हैं। तो इसमें जो है प्रश्न सात का उत्तर है ये। तो क में हम लोग सबसे पहले न लिखेंगे क्योंकि परिवार के दृष्टि से नहीं देखा जाता है, तो इसीलिए इसमें हम लोग क में लिखेंगे न, क्योंकि ये अनुचित है। और दूसरा है समम जगत मम काव्यैः मुग्धम अस्ति। समम जगत, जगत जो है वो मेरे काव्यों से मुग्ध है, ये बिल्कुल ही सही है, तो इसके लिए हम लोग आम लिखेंगे। और अधिकतर जो छात्र त्रुटि करते हैं, गलती करते हैं, वो आम को जो है इस तरह से लिख देते हैं, तो इस तरह से ये गलत है, इसमें ये हल का निशान लगाना ज़रूरी होता है, तो इसको जो है सही ढंग से लिखना चाहिए। और अब हम लोग ग देखेंगे। ग में है अहम अविवेका भारत जनता अस्मि, मतलब अविवेक, विवेक मतलब होता है बुद्धिमान, और अविवेक मतलब बुद्धिमान का उल्टा हो गया, जिसके पास बुद्धि ना हो, अर्थात मूर्ख हो गया। तो मैं अविवेका भारत जनता हूँ, यानी कि मेरे पास बुद्धि नहीं है, मैं ऐसी भारत की जनता हूँ। तो ये बिल्कुल ही जो है अनुचित कथन है, तो इसके लिए ग में हम लोग न लिखेंगे, उत्तर न। तो अब हम लोग घ देखेंगे कि अहम वसुंधराम कुटुंबम न मन्ये। सभी बच्चे इस कथन पे ध्यान देंगे। अहम मतलब मैं, वसुंधराम पृथ्वी को, धरती को, कुटुंबम न मन्ये, कुटुंब नहीं मानती हूँ। तो ये गलत लिखा है, मैं पूरी धरती को परिवार मानती हूँ, ये जो है वो गलत लिखा है, तो इसके लिए हम लोग न लिखेंगे। और अब है अंगा, इसमें पांच ही वाक्य दिया हुआ है और इन पांचों में ही हम लोग यहाँ पर पांचवें में अब कथन पढ़ते हैं कि इसमें क्या है। और इसमें हम लोग देखेंगे अहम विज्ञान धना ज्ञान धना च अस्मि, मैं विज्ञान की धनी और ज्ञान की धनी हूँ, तो ये बिल्कुल ही सही है, तो इसलिए इसमें आम का प्रयोग करेंगे। आम मतलब हाँ, और इसको सही ढंग से लिखना है। तो ये थे सारे प्रश्न जो इस पाठ में दिए हुए थे, और इसमें हम लोग सभी प्रश्नों के बारे में देखे और कई तरह के प्रश्न थे और तरह तरह के प्रश्न होते हैं तो उत्तर लिखने में भी प्रश्न करने में भी अच्छा लगता है। तो इसमें एक पदेन उत्तरत, पूर्ण वाक्येन उत्तरत, और इसके अलावा संधि विच्छेद जो संस्कृत में बहुत ही महत्वपूर्ण होता है, तो इसमें जो है संधि विच्छेद में शब्दों को अलग करना, अलग शब्दों को जोड़ना, विशेषण विशेष, समानार्थक शब्द और आम या न में उत्तर देना। तो इसके लिए कथन को समझना बहुत ज़रूरी होता है और पाठ में क्या कहा गया है ये पता होना चाहिए, तभी हम इसको हाँ या नहीं कर सकते हैं कि ये उचित है कि नहीं है, उचित कथन है कि नहीं, ये अनुचित कथन है, ये उचित कथन है, तो उसी के अनुसार हम लोग उत्तर भरते हैं। तो इसके बाद योग्यता विस्तार दिया हुआ है और योग्यता विस्तार के अंदर जो है वो आ, कुछ यहाँ पे श्लोकों का, कुछ रचनाओं का यहाँ पे वर्णन है जिसे छात्र पढ़ सकते हैं और उसे समझने का प्रयास कर सकते हैं। तो सभी छात्र इस पाठ को, भारत जनता अहम को अच्छी तरह से पढ़ेंगे, इसके कठिन शब्दों को एक बार अच्छी तरह से पढ़ेंगे और इसके प्रश्नों का उत्तर अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखेंगे। तो इसी के साथ आज ये वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं और उम्मीद है कि सभी बच्चों को समझ में आया होगा और सभी बच्चे अपना कार्य पूरा करेंगे। धन्यवाद।